सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे ICICI Bank की तरफ से क्वार्टर टू के जो नंबर वो डिक्लेयर कर दिए गए हैं। कैसे आए हैं क्वार्टर टू के नंबर वो देखेंगे, साथ में क्या कुछ अनाउंस हुआ है क्वार्टर टू के दौरान वो भी जानेंगे डिटेल में। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर आप लोग देखोगे स्टैंड लोन रिजल्ट्स दिया गया है और यहाँ पर all figure in rupees crore में दे रखी है। यहाँ पर आपको थ्री मंथ एंडेड और ये आपको हाफ ईयर एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिल रहे हैं। तो चलिए फटाफट से देखते हैं। टोटल इनकम की बात करें जो हमें देखने को मिली अब की बार, तो यहाँ पर आप लोग देखोगे लगभग चालीस हज़ार छः सौ सत्तानवे करोड़, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या थी अड़तीस हज़ार सात सौ बासठ करोड़। तो प्रीवियस क्वार्टर से इसके रिवेन्यू में जंप और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करें जहां पर इकतीस हज़ार सतासी करोड़ के आसपास इनकम थी, तो वहां से भी इनकम में जंप है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इनकम में जंप और year on year, year on year basis पर भी हमें इनकम में काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिला है। एक्सपेंस की बात करें यानी जो खर्चे देखने को मिले हैं, अब की बार जो टोटल खर्चे रहे हैं लगभग छब्बीस हज़ार चार सौ सड़सठ करोड़ के, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या थे चौबीस हज़ार छः सौ तेईस करोड़ के और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में क्या थे उन्नीस हज़ार चार सौ सात करोड़ के। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर एक्स, जो एक्सपेंस है वो बढ़े हैं और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी एक्सपेंसेस में बढ़ोतरी है। और प्रोविजंस की बात करें तो यहाँ पर आप लोग देखोगे जो हमें देखने को मिली अब की बार लगभग पाँच सौ बयासी करोड़ की, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या थी बारह सौ बानवे करोड़ की और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में सोलह सौ चवालीस crore. Quarter on quarter basis पर गिरावट और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करें तो वहाँ से भी गिरावट। अब की बार जो रिवेन्यू उसके एक्सपेंस से ज़्यादा है तो इसका मतलब कंपनी को हुआ है फिर से प्रॉफिट। कितना प्रॉफिट हुआ चलिए देखते भी net profit for the period यहाँ पर आप लोग देखोगे अब की बार जो कंपनी ने प्रॉफिट बनाया वो है दस हज़ार दो सौ इकसठ करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या था नौ हज़ार छः सौ अड़तालीस करोड़ के आसपास और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में सात हज़ार पाँच सौ सत्तावन करोड़। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी जंप है प्रॉफिट में और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी प्रॉफिट में काफ़ी शानदार जंप हमें देखने को मिला है। अगर बात करें अर्निंग पर शेयर की, ईपीएस की, तो यहाँ पर आप लोग देखोगे जो आपकी बार ईपीएस देखने को मिला चौदह रुपये छियासठ, प्रीवियस में क्या था तेरह रुपये अस्सी पैसे और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में दस रुपये छियासी पैसे। और वहीं अगर बात करें नेट एनपीए की, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो भी जो नेट एनपीए हमें देखने को मिल रही है अब की बार वो है तकरीबन पाँच हज़ार छियालीस करोड़ के। प्रीवियस क्वार्टर में क्या थे पाँच हज़ार तीन सौ इक्यासी करोड़ के और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में छः हज़ार निन्यानवे करोड़ के। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर नेट एनपीए में गिरावट और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करें तो वहाँ से भी नेट एनपीए में गिरावट है। तो नेट एनपीए भी बहुत अच्छे आते हुए नजर आए हैं, ठीक है, पिछले के मुकाबले। और अब की बार जो डेप्ट इक्विटी है वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो भी डेप्ट इक्विटी हमें देखने को मिल रही है पॉइंट थ्री जीरो की, प्रीवियस में क्या थी पॉइंट थ्री थ्री और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में पॉइंट फोर जीरो की। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर गिरावट है और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करें तो वहां से भी डेप्ट इक्विटी में गिरावट है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो रिजल्ट्स काफ़ी शानदार आए हैं, काफ़ी अच्छे आए हैं, जिसका पॉजिटिव इफेक्ट स्टॉक के ऊपर हमें देखने को मिलेगा। अगर बात करें इसके द्वारा कुछ अनाउंसमेंट की तो वीडियो को पॉज करके जो ये नोट्स है ना भाई डिटेल में पढ़ लेना। चलिए आपको दिखा देते हैं अभी नोट्स इसके क्या कुछ है, जहाँ पर जो है अभी आपको सब कुछ डिटेल में दिखाई देगा। और इसके द्वारा कुछ अनाउंसमेंट है वो अभी यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। डिविडेंड ऐसा कुछ अनाउंस हुआ नहीं, डिविडेंड बोनस वगैरह।
और अगर इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट आएगी वो आपके साथ जरूर साझा करेंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। And thank you for watching the video.